कि स्वागज़ दस्तो इस्टार्ड वर्ल्ट केड़ी में दस्तो आए आलम रेलो के तीसरा पार्ट गतिक नेम पर बात करने वाले हैं दोस्तो इसको ज्यादा ज्यादा रिवाइज करिए आना वनले एकजाम के लिए बहुत इंपोर्टन रहेगा यह सब रेलो वाइव प्रसंट करते हैं तो इसका काुऌन क्या है कर रहा है 26 प्रसंट क्या कर रहा है राकेट के किस सिधान पर कारे करता है तो राकेट किस के सिधान सिधान पर कारण करता है तो राकेट अ डी नंबर यानिकि सनवेक संच्च्चक है सब्सक्राइब हमाप कार नikaट रोकेट में गैस अत्यधिक बेग से पीछे की और निकलती है तथा राकेट को यह कहो आगे की ओर बढ़ने लिए आवाश्यक यह यह बढ़ने के लिए आवाश्यक सनवेः पड़ान करता है तो सनवेःग उसको बढ़ानों करता है तो इसको क questo अगरा देख लेते हैं अगरा 27 कुस्च्चन है कर यदी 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 एक पिंड का बेग अपने आरंबिक मान का एक तिहाई कर दिया जाता है तो कड की गतिज उर्जा हो जाएगी कड की गति जूर्जा हो जाएगी ठीक है चलिए तो इसको आप आसानी से हल कर सकते हैं तो फिलाल मैं इसको हल कर रहा हूं देखिए भीवन इसका लिटू कितना दिया है भी एक से चल रहा है ठीक है हम लोगत का इनेट के राजिक क्या होता यह वाला यानि गति जूर्जा बर एक बटा में दूग एम भी इसको है ठीक है तो जब हम लोग फर्स्ट वाले का रखेंगे इस वाले फर्स्ट पहले का निकालेंगे तो क्या आएगा क्या यहां जली बताइए और यही भी टू है यहने कि भी भाई ठीक है भी भाई थ्री होगा क्यूलियर। तो इस में महान रख लेते हैं भी भाई इसको बी टू पर देलेते हैं इसको तब एक बटा में दू यम मतलब यह में राएगा आई यह कितना हो जागा कितना हो जाएगा जली से बताई ये भी भाई 3 और भी भाई 3 यानि कितना होगा सब्सक्राइब कितना उना था वाई नाइन एकटा में दू एक बटाई में दू एम इसको है कितना ना aturesटेगा कितने गुना हो जाएगा एक बटा में नौ गुना हो जाएगा तो आपसे नंबर क्या हो जाएगा आपसे नंबर भी हो जाएगा ठीक है आई आगे तिछ चलते हैं अगे प्रस्न है एक कड़ का दर्वेमान ताथ संबेग यहान्य कि यह मान और शंबेग पी हो है तो इसकी गतिज उट्जा होगी तो इसकी गतिज उट्जा कि तो इसको याद रख लिजेगा कि पी स्क्वाइर बेटा में तू यह मोता है टू यह मोता है ठीक है तो इसका आपसण नंबर क्या हो जाएगा आपसा नंबर जाएगा अगला अगला प्रस्न है एक लड़की जूले में बैठकर जूल रही है यदि लड़की एक आएक खड़ी हो जाए तो दोलन काल क्या होगा ठीक है तो अब इस पर थोड़ा सा पॉइंट कर लेते हैं आप जानते हैं कि सरल आवर्त गर्ती में जो आवर्त काल टी बरावर होता है कि तो पाई ठीक है एल भाई जी एल बाई जी होता है ठीक है यानि की टी क्या हो जाएगा एल ठीक है अब इसमें आप जाद्धान देने वाली पॉइंट है कि लड़की के खड़े होने पर जूले की प्रभावी लंबाई कम हो जाती है और उसका दोलनकाल कम हो जाता है उसका दोलनकाल क्या हो जाता है जो लंबाई प्रावर लंबाई क्या हो जाएगी कम हो जाएगी तो उसका जो दोलनकाल होगा यानि T value होगा उसका वो कम हो जाएगा ठीक है तो option क्या हो जाएगा इसका option number A यानि कि कम हो जाएगा ठीक है तो अगला अगला क्या है गतिमान वस्तु में होती है, अब तो यह सिंपल बात है, गतिमान वस्तु में क्या हो सकता है, तो वही गति जूर्जा, ठीक है, क्या होगा, गति जूर्जा होगा, अब इसमें थुरा कुछ पॉइंट हमनों सीक लेते हैं, पहला पॉइंट क्या है, कि किसमें किसमें गति चलते हुए वाहन में भी गतिज उर्जा होता है घुमते हुए लट्टु में उत्पन उसमें भी गतिज उर्जा होता है तो इसमें क्या हो जागा आपसर नमबर इसका होगा डी आपसर नमबर क्या हो जाएगा डी हो जाएगा ठीक है चलती गारी में बैठे आदमी की उर्ज एप या शुखर होती है चलती गाड़ी में बैठे आदमी की उर्जा होती है अब द्याँ से देखिए आप चलती गाड़ी है उसमें आदमी कोई बैठा है तो इसका मतलब वह तो और तो गती भी कर रहा है और इस्तिर बैठा भी है ठीक है तो आप messああ चलती वी गाड़ी में बैठे आदमी में गती जूर्जा और इस्तिति जूर्जा दोनों होती है ठीक है बैठे वा बैक्ति सीट के सापेच बिरावा वस्था में रहता है इसलिए इस्तिति जूर्जा का ठीक है तथा उस बैक्ति के सरीर के उपरी हिस्सा सीट के सापेच गती में रहने से गतिज उर्जा अन्वा करता है ठीखे तो इसका अफसंस क्या था आपस नमबर दिख सिता ठीके चलिया गत्रिया और प्रतिक्रिया अब बछे अब बाती क्रिया प्रूप्र जल्दी से क्या होगा है में तो पहले समय इसमि glowing करते वास्ती क्रिया प्रतिक्रिया के जूरूल्स हैं क्या है तो क्रिया यं प्रतिक्रिया विप्रीद दिशाएं रखते हैं दो यह कहीं वस्तू पर क्रिया करते हैं इसका परड़ामी क्या होती है परड़ामी कितना हो जाता है शुन्ने होता है किदर हुआ यानि कि क्या होगा इसका यानि विप्रीद दिशाय में रहते हैं समान परड़ाम रखते हैं और धो बिन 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 बिसो पर कार करते हैं ठीक है लेकिन वे एक ही वस्टू पर किर्या क ठीक है इसका आप्शन नंबर क्या हो जाएगा आप्शन डी आप्शन नंबर डी हो जाएगा ठीक है चलते हैं किला जब किसी गतिमान पिंड की गती दोगुनी हो तब लगने वाला समय होगा यदि दूरी और परवर्तित रहे तब क्या होगा तो आप इसमें एक नोट गती बढ़ाने से नियत दूरी रहने पर लगने वाला समय आधा हो जाता है ये चाल जो है अगर माली ये बढ़ा रहे हैं तो जो समय उसका लगएगा वो आधा लगएगा इसका मतलब चाल है यानि कि चाल ठीक है अकुर्णमानपवाथी समय के तो यानि जो गती बढ़ाने से नियत दूरी रहने पर जो समय आधा हो जाएगा जब आदा वेश्चन नमबर क्या होगा अप्सन नमबर भी हो जाएगा ठीक है चलिए अगला देखते हैं कि अगला प्रसुन में क्या है कि को प्रीभासा मिलती है तो आप भी जानते होंगे किस रासी की परिवास मिलता है तो आपको सिंपल बात है कि आप लोग यह भी जाने है यह जानते हो एफ वराबर कि यह में ठीक यह वराबर यह में इसकी की बात हो रही है बल की बात हो रही गया बल की बात हो रही है तो आपसन नंबर क्या हो जाएगा बी हो जाएगा आपसे न्मबर बी हो जाएंगी बल का परिवास मिलता है ठीक है अगला प्रस्ण क्या है न्यूटन की गती का कौन सअनियम जड़त्यों की ब्याख्या करता है चलिए अब जड़त्यों सअनियम में बैख्या करता है इसका रुषार किसी वस्तु की इस्थिती तथा दिशा में बीना किसी वायबल के परिवर्थन नहीं हो सकता है यह प्रथम नियम भी कहता है जड़त्यों के नियम भी कहता है इसका मतलब क्या हो जागा अप्षन प्रथम नियम ठीक है चलिए अगला देखते हैं एक वस्तु के जड़त्यों की प्रत्यच निर्भरता है अब बताइए क्या हो सकता है तो इसको हल करने से पहले अगर आपको आश्रा रहता आप जरूब बताल देख लिए अपने को बैट इस पर कुछ इंपोर्टेंट इनको आप आश्रा आश्रा जड़त्यों सदुष सद्ला की सीधे समुआ नुपाते होता है ये जड़त्यों होता है थीक है जड़त्यों होता है वो जो M दर्विमान के सीधे समानुपाती होता है जड़त्यों के अनुसार कोई वस्तु तब तक अपनी बिर्यामा अवस्था में रहती है जब तक कि कोई वाहे बल आरोपित न हो जाए ठीक है तो सिंपल बात है क्या हो जाएगा जड़त्यों जो है किसे प्रत्या सिंद्र करती है M पर ठीक है यानि आपसन नंबर आपसन नंबर A आगे देखते है विभवांतर मापने के लिए प्रयुक्त युक्ति को जाना जाता है तो यह तो सिंपल बात है C बोल्ट मीटर ठीक है एंगे स्ट्राम अगला क्या प्रसंद था एंगे स्ट्राम क्या मापता है तो जली सब्सक्राइब क्या मापता है जली सांसर दीजिए क्या मापता है भी आपसन एनिक तरंग दर्देम आपता है ठीक है एंगे स्ट्राम अब अगला प्रसंदेखिए टेको मेटर वह उपकरण है जिससे मापा जाता है टेको मेटर वह उपकरण है जिससे मापा जाता है जली से बताइए तो चलिए इस पर कुछ हमलों पॉइंट जान लेते हैं वाहन की गती इससे मापी जाती है यानि कि टेको मेटर से क्या मापी जाती है वाहन की गती मापी ज यानौ कि गत्ती भी मापी जाती है कि लिए कर अपसं क्या हो जाएगा जली से तक बतार दीजिए तो आप सिंपल बात है चाल मा परात तो निसी सुरुप से अपसंघ क्या वजीगा दी हो बियो आई आज का लास्ट और गती पर प्रश्न पर यह जीतने भी गती को पर समय थे उसपर यह लास्ट जो प्रस्न है यह जो रेल कॉछन देख लिए व्यूं अपने के लिए जाता है सिंपल बात है कि पौवन का बेगनापने के लिए आता है थिके पवन का बेगनापने के लिए हैता है और इसका चमता भी नापने लिए किया जाता है है ठीख है इसका छमता भीन अपने के लिए यानि डोनों में होता है किलिए चलियर अपसे नमबर क्या हो जएगा ईयाइट इसे बिखति के कैसा लगा कि आज का सेसें कैसा लगा के अदिखे बाक्सओं अगर आप दिखत हो रहा हैn उसको १। यह ज़रूर्वर आपका सपॉर्ट कर सके हमाई टीम आपके लगी हुए है अच्छे-च्छे तो आप इसको ज्यादा रिवाइज करिए अगला वीडियो आने वाला है उससे पहले ये तीन पार जरूर आप देखिएगा इसको रिवाइज जरूर करिए ठीक है दोस्तों तो आज के लिए इतना ही अगर आप नए है तो सब्सक्राइब लाइक एंड़ जरूर करिए क्यों ओके जहिंद बंदे मात्राँ